अब्बू रो रहे थे और हाथ टूटा था एकदम।
हम्म।
और army भैया तो बोल ही नहीं रहे थे, इलाज कराने के लिए राज़ी ही नहीं थे।
राजी नहीं थे।
नहीं।
अभी तो कह रहा लोग कि एक लाख रुपए देने के लिए तैयार हैं।
नहीं, सब झूठ बात है।
नहीं।
झूठ बात है। आपके अब्बू को हाथ टूटा है तो आप पूछ रहे होंगे ना कि भैया हमारे अब्बू का इलाज करा दीजिए।
जी वो बोल रहे थे कि हम नहीं कराएँगे इलाज पहले से इनका हाथ टूटा हुआ था और ये गिर कर नाटक कर रहे हैं।
वो अब काम नहीं करेंगे तो घर कैसे चलेगा बहन?
गाँव के लोग
बड़े से बड़े
हम्म, क्या?
चलाएँगे। गाँव के लोग।
गांव के लोग चलाएंगे। अब्बू का इलाज कैसे चल रहा है? घर का स्थिति, घर का स्थिति तो एकदम माली है, एकदम पैसा नहीं है।
चंदा मांगकर। नहीं है, चंदा हो रहा है।
अभी खाना वगैरह घर में बना है?
नहीं।
बगल के आंटी दे रही है।
अभी खाना नहीं बना है।
कहाँ से खाना है, किस घर से आया है?
उधर से आ रहा है।
ये वाला घर दिखा दीजिए, देख लीजिए।
जी।
पुलिस और army के वर्चस्व की क्या झगड़ा है वो प्रशासन समझे, वो समझे, वो जांच का विषय है। लेकिन इस व्यक्ति का क्या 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 अथी है, कसूर था।
कसूर था। army को सबसे पहले बेल मिलना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ जो तैयब मियाँ के घर की स्थिति है, तैयब मियाँ जहाँ से जड़ निकली, मतलब कहा जाए तो जहाँ से सारा का सारा कहानी निकला, यहाँ पे कोई आदमी नहीं आ रहा है, इसका मदद नहीं हो रहा है। क्यों नहीं मदद हो रहा है?
उसको उसकी सम्मानजनक रिहाई होनी चाहिए, लेकिन आप जब न्याय की बात कर रहे हैं तो दोनों जगह न्याय होनी चाहिए।
हाँ,
उसको उसको भी न्याय मिलनी चाहिए और इस बच्चे को भी न्याय मिलनी चाहिए।
यहाँ भी न्याय होना चाहिए।
इस बच्चे के घर में अब जो इसका पिलर कहा जाता है इन लोगों के आगे की विधि व्यवस्था के लिए, वो वो अभी हॉस्पिटल, हाँ, वही वही तो हम सुन करके एकदम मर्माहत करने वाले, मर्माहत करने वाली चीज़ें है सब।
अब कैसे होगा? ये कह रही है बहन, कह रही है कि हमको अब गांव के लोग देंगे तो हम कर पाएंगे। दम्भ हो गए सोच। जो indian army जिस व्यक्ति को ठोकर मारता है तैयब मियाँ को, उसी के घर के पास हम लोग हैं और उसके घर के अंदर चलेंगे और जो उनकी हालात है, जो उनके घर की जो स्थिति है, वो सारा चीज़ दिखाएंगे। ये घर कैसा बना, कैसे बना, ये सारा प्रोसेस दिखाएंगे। एक बार ये घर का नज़ारा देख लीजिए। बाहर से कोई बाउंड्री अभी तक नहीं हुआ है। कहा जाए तो घर का जो प्लास्टरा है वो प्लास्टरा भी अभी बाकी है। और ये कह लीजिए तो ये घर बना है, एक आदमी अगर पूरा जीवन मेहनत करता है तो एक घर बनाता है, और ये आदमी पूरा मेहनत करके आज तक घर मुकम्मल इसलिए नहीं बना पाए क्योंकि ये अपना एक धूर जमीन सड़क के किनारे जहाँ पे उनको ठोकर लगा है, ठीक उसके सामने में उनका एक जमीन था, तीन धूर जमीन था, तीन आदमी उसमें हिस्सेदार थे और तीन आदमी में से एक आदमी अपना जमीन ये बेचे हैं और उसके बाद में ये घर जो आपको दिख रहा है, मतलब कहा जाए तो जमीन बेच करके घर बना है। ये एक छोटी बहन है जो तैयब मियाँ की बेटी है और ये अभी हाल ही में एक वीडियो हमने देखा, ये बोल रही है, साफ तौर पे कह रही है कि हमको तीन सौ अस्सी रुपये भैया नहीं था, इसलिए हम नाइन्थ का एग्जाम फाइनल नहीं दे पाए हैं। और ये इनकी और दो बहनें हैं, मतलब कुल मिला के कहा जाए तो तैयब मियाँ के पास, तैयब मियाँ के पांच बेटियां हैं और पांच बेटियां में से तीन बेटियां हमारे साथ हैं। जो दो बेटी है, एक का निकाह हो गया है और एक का शादी हो गया है। अब आते हैं कि पूरा मामला क्या है, कैसे कैसे हुआ है, सारा चीज जानेंगे कि इनके अब्बू कहाँ जा रहे थे, कैसे ठोकर लगा और indian army का क्या रोल था। क्या नाम हुआ बहन?
शाइस्ता परवीन।
हाँ, अब्बू कहाँ जा रहे थे आपके?
नमाज़ पढ़ने जा रहे थे।
अच्छा, नमाज पढ़ने जा रहे थे।
जी।
तो उस दरमियान क्या हुआ उनके साथ?
नमाज़ पढ़ने जा रहे थे तो गाड़ी से ठोकर लग गया उनको।
जब ठोकर लगा तो आप कहाँ थे?
घर पे थे।
घर पे थे।
जी।
तो आप लोग दौड़ के तो गए होंगे, तो क्या देखिए वहाँ पे?
जी। वहाँ पर देखिए मेरे अब्बू बैठे हैं, रो रहे हैं, उनका हाथ फूल गया है, टूट गया था तो।
हाथ फूल गया था, मतलब कहा जाए तो जब चोट लगा था तो हाथ टूट गया था और फूल गया था।
जी। हाँ हाँ।
indian army वहाँ पे था, उसके साथ कितना लोग था?
जी। उनके साथ तीन औरत थी और एक शायद वो थी।
औरत या लड़की?
वो लड़की थी।
तीन लड़की, एक बच्चा भी था और एक indian army, ठीक।
हाँ एक छोटा बच्चा भी था। जी। जी।
मतलब कुल मिला के कहा जाए तो पांच लोग हो गए एक छोटा बच्चा को लेकर के, ठीक।
जी।
तो वहाँ पे और क्या हुआ था जब आप देख रही थी? वो लड़की सब कह रही है कि हमारे दुपट्टा को छीना गया और उसके, ये झूठ है बात है।
नहीं, ये बात झूठ है। जी, ये बात झूठ है।
एक और एक लड़की होकर के आप इस बात को काट रही है कि वो लोग झूठ बोल रहा है। आप वहाँ थी, देखी ये सब चीज़ झूठ है।
जी, ये बात झूठ है। जी।
और उसके बाद ये क्या हुआ, उस लड़का का जो indian army है, जो radhomahan giri है, उसका स्टेटमेंट क्या था?
जी।
उस समय गाली दे रहा था, आपके अब्बू को इलाज कराने के लिए बातें कर रहा था या नहीं कर रहा था?
नहीं, इलाज कराने की तो बात नहीं कर रहा था वो।
नहीं कर रहा था।
जी, नहीं कर रहे थे।
क्या कह रहे थे? मतलब कि गांव के लोग तो प्रेशर कर रहे होंगे ना, जैसे आप ही हैं, आपके अब्बू को हाथ टूटा है तो आप पूछ रहे होंगे ना कि भैया हमारे अब्बू का इलाज करा दीजिए।
वो बोल रहे थे कि जी, वो बोल रहे थे कि हम नहीं कराएंगे इलाज, पहले से इनका हाथ टूटा हुआ था और एक गिर का नाटक कर रहे हैं।
गिर आपके अब्बू पे ये आरोप लगा रहे थे
कर रहे हैं। जी।
वो indian army.
जी।
आप लोग फिर उससे नहीं बात की कि आप लोग,
नहीं, हम लोग उनसे बात नहीं की। मेरे अब्बू रो रहे थे तो हम लोग भी वहाँ पर रो रहे।
आप आप भी थी वहाँ पे गई थी
जी गए थे।
क्या? उस समय क्या देखी आप?
वही जो मेरे अब्बू रो रहे थे और हाथ टूटा था एकदम।
हम्म,
और army भैया तो बोल ही नहीं रहे थे, इलाज कराने के लिए राजी ही नहीं थे।
राजी नहीं थे।
नहीं।
अभी तो कह रहा लोग कि एक लाख रुपए देने के लिए तैयार हैं।
नहीं, सब झूठ बात है।
नहीं
झूठ बात है। अब्बू का इलाज कैसे चल रहा है? घर का स्थिति, घर का स्थिति तो एकदम माली है, एकदम पैसा नहीं है।
चंदा मांगकर। नहीं है, चंदा हो रहा है।
अभी खाना वगैरह घर में बना है?
नहीं, अभी खाना नहीं बना है।
बगल के आंटी दे रही है।
कहाँ से खाना है, किस घर से आया है?
उधर से आ रहा है।
ये वाला घर दिखा दीजिए, देख लीजिए, जिस घर के पास में जो दो वक्त का खाना जुटाता है तैयब मियाँ, जो दो वक्त का खाना जुटाते थे, आज हॉस्पिटल के दहलीज के अंदर है, हॉस्पिटल में अपना इलाज करा रहे हैं।
जी।
और ये पांच बेटियां घर में हैं और पांचों के पांचों बेटी का खाना, ये सामने वाला जो घर दिख रहा है बड़ा चमचमाता हुआ, ये घर से खाना इनका आ रहा है। और ये कह रही थी, आप ही का, आप ही हैं जो कह रहे थे कि आपको तीन सौ अस्सी रुपये नहीं था, आप नाइन्थ का एग्जाम नहीं दे पाई हैं।
जी मैं ही हूँ। नहीं था मेरे पास।
अच्छा, अब्बू कैसे कमाते थे, कैसे क्या होता था कि घर बार चलता है? बहन का शादी जमीन बेच के हुआ कि क्या हुआ, कैसे हुआ?
ज़मीन बेच कर हो जी।
बहन का शादी ज़मीन बेच के हुआ। और कितना रुपए अबू कमाते थे?
लेबर मिस्त्री थे।
लेबर मिस्त्री थे। तीन चार सौ रुपये डेली आता होगा, उसमें घर का अच्छा से खाना बन जाता था।
जी। हाँ बन जाता था।
महंगाई भी काफ़ी बढ़ गया है।
हाँ जैसे दुख तकलीफ़ से हम लोग इति हो जाता था तीन सौ अस्सी में।
हम्म। तीन सौ अस्सी रुपये मिलता था और तीन सौ अस्सी रुपये में घर भर अच्छा से चल जाता था।
हाँ। हाँ चल जाता था।
आप लोग कुल मिला के कहा जाए तो चार लोग पांच लोग अच्छा से। अम्मी कहाँ है आपके?
अम्मी वहीं पे है।
हॉस्पिटल में।
जी अब्बू के पास।
तो यहाँ पे रहने के लिए और भी आसपास के लोग आपका मतलब कि कैसे हैं, जो लोग आपको चंदा दे रहे हैं वो लोग कैसे हैं, आसपास के पड़ोसी पटीदार ये सब कैसे हैं?
अच्छे हैं।
ये सारे के सारे अच्छे लोग हैं।
अच्छे हैं।
आपका क्या नाम है बहन?
रहीमा खातून।
रहीमा खातून। अब्बू को कैसे देख रही है, अब्बू को याद कर रही है क्योंकि हाथ तो टूट गया, अब कैसे आगे का कैसे चलेगा घर बार, आगे घर बार कैसे चलेगा आपका? मान लीजिए कि अबू का तो हाथ टूट गया, अब तो वो हाथ से वो उठा नहीं पाएंगे, पूरा जो मसाला उठाया जाता है लेबर में ज़्यादातर यही ना होता है कि मसाला उठा करके पहुंचाना होता है, तो अबू अब काम नहीं करेंगे तो घर कैसे चलेगा बहन?
गांव के लोग
बड़े से बड़े।
हम्म, क्या गांव के लोग चलाएंगे?
चलाएंगे। गांव के लोग।
तो गांव के लोग पे कब तक डिपेंडेंट रहिएगा आप लोग?
अब्बू जब तक ठीक नहीं होंगे जब तक।
ऐसा कुछ नहीं चाह रही हैं कि आने वाले समय में कुछ ऐसा हो जिसके चलते आप लोग परमानेंट कुछ आप लोग को मिल जाए? आने वाले समय में आपकी पढ़ाई कहाँ तक हुई?
इंटर तक।
इंटर। आपकी?
जी।
अभी नाइन्थ।
जी नाइन्थ तक।
इंटर।
आपकी भी इंटर।
जी।
चलिए, निशब्द है ये बातें समझिए किस तरह से एक indian army को डिसिप्लिन सिखाया जाता है, अनुशासन सिखाया जाता है और बॉर्डर पे बताया जाता है कि जब भी अगर उसका साथी किसी स्थिति में फंस जाता है तो उसके साथ किस तरह से व्यवहार किया जाता है, किस तरह से उसको स्ट्रेचर ना होता है तो अपने कंधे पर लाद करके अपने गंतव्य तक, अपने जो बनाया जाता है बटालियन का जो रहने का जगह बनाया जाता है वहाँ तक ले जाया जाता है और उसका ट्रीटमेंट किया जाता है, ये सारा का सारा। लेकिन आप समझिए कि जो indian army अगर किसी व्यक्ति को खुद ठोकर मारता है, ठीक है मान लेते हैं, एक सेकंड के लिए मान लेते हैं कि वो एग्जाम दिलाने जा रहा है, अब भाई आप एग्जाम दिलाइए, हम नहीं कहते हैं, पुलिस उसको खुद कहती है कि आप जाइए एग्जाम दिलाकर एग्जाम सेंटर पे छोड़ के आइए, ई रिक्शा जा रहा है जो जिसको आप टोटो कहते हैं, उससे आप उस लड़कियों को भेज दीजिए एग्जाम देने और आप इस महिला आप तैयब मियाँ को हॉस्पिटल में ले जाइए। वो इस बात को नहीं सुनते हैं, वो कहते हैं कि हम एग्जाम दिलाने जाएंगे, एग्जाम दिलाने जाते हैं। उसके बाद प्रशासन कहती है कि आपकी भाषा अमर्यादित है, आप थाना में चलिए। वो थाना में नहीं जाते हैं। आसपास में शायद हमको जहाँ तक लग रहा है उनका ससुराल है आसपास में,
मालूम नहीं।
क्या रिलेशन में है। हम आप आपसे बात कर सकते हैं? नहीं बात कर सकते हैं, चलिए कोई बात नहीं, भाई साहब पत्रकार हैं इसलिए हम उनसे बात नहीं कर सकते, कोई बात नहीं। लेकिन सच्चाई यही है कि आसपास में उनका रिलेशन रहता है, रिलेशन में अपना गाड़ी लगा देते हैं, प्रशासन वहां जाती है, प्रशासन से उनको गाली गलौज होता है। दो तीन बार ऐसा यहाँ के लोगों का कहना है कि दो तीन बार वो धक्का देते हैं और माँ बहन की हटाहट गाली देते हैं। कहा जाए तो एकदम मुंहफट की तरह गाली देते हैं, जो बॉर्डर पे सिखाया जाता है, ठीक है मानते हैं, लेकिन ऑन ड्यूटी अगर प्रशासन है तो आप देखिए वहाँ कौन क्या कर रहा है। मौजूदा स्थिति को देखते हुए आपको प्रशासन के पास जाना चाहिए था, थाना के पास जाना चाहिए, वो नहीं करते हैं। भारत के एक एक आदमी ये बात जान रहा है और ये गांव के लक्ष्मीपुर मस्जिद के आसपास के जितने भी लोग हैं वार्ड नंबर पाँच के, ये सारे लोग हिंदू हो या मुस्लिम हो, सारे लोग ये बातें कह रहे हैं कि उस army को सबसे पहले बेल मिलना चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ जो तैयब मियाँ के घर की स्थिति है, तैयब मियाँ जहाँ से जड़ निकली, मतलब कहा जाए तो जहाँ से सारा का सारा कहानी निकला, यहाँ पे कोई आदमी नहीं आ रहा है, इसका मदद नहीं हो रहा है। क्यों नहीं मदद हो रहा है, ये सबसे अहम सवाल है। जो पटना से चल करके और जो सामाजिक नेता है, जो समाज के लिए समाज सेवी है, वो लोग धरना प्रदर्शन पर बैठ जा रहे हैं। कृपया एक बार इन लोगों के लिए धरना प्रदर्शन पे ना बैठे। जब डोनेशन का ही बात हो रहा है, जो कहा जा रहा है कि हम डोनेशन करा लेते हैं, हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, एक बार तैयब मियाँ के लिए नहीं हो सकता है। एक बहन खुद कह रही है कि तीन सौ अस्सी रुपये भैया नहीं था, इसके लिए हम अपना नाइन्थ का एग्जाम छोड़ दिए। जमीन बेच करके बहन का शादी होता है, जमीन बेच करके ये घर बनता है, एक धूर जमीन बेचता है, सड़क के किनारे जो हाईवे है वहाँ एक धूर जमीन बेचता है तो ये घर बनता है। घर आज तक मुकम्मल नहीं हो पाया है, चारों तरफ से देखिए ना बाउंड्री हो पाया है, आगे में टाटी लगा हुआ है, साथ साथ ये देखिए कि प्लास्टर नहीं हो पाया है। और वो आदमी तीन सौ अस्सी रुपया डेली कमाता है, कैसे आदमी कर लेगा? वो आदमी ये सोचता है कि हम तीन सौ अस्सी रुपये में बहन, इस बहन का मतलब नाइन्थ का एग्जाम दिलाएंगे, वो आदमी सोचता है कि हम तीन सौ अस्सी रुपये में एक वक्त का खाना खा लेंगे। ये देखिए मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री तो कहते हैं कि हम उज्ज्वला योजना दे दिए हैं, लोगों के घर तक हम पहुंचा दिए हैं, लेकिन ये कितनी शर्म की बात है कि उज्ज्वला योजना तो आप दे दिए, उसके माध्यम से गैस सिलेंडर घर में आ गया, लेकिन इस गरीब परिवार के पास आज भी इतनी औकात नहीं है नरेंद्र मोदी जी कि वो आपका बारह सौ का सिलेंडर ले ले और वो सब्सिडी के नाम पर आप झुनझुना थमा देते हैं। और चुनाव तो आ गया दो हज़ार चौबीस का, इसमें लॉलीपॉप आप हिंदू मुस्लिम करा दीजिएगा, हमको भी पता है नासिर और जुनैद को आज भी अभी तक मिला नहीं। और उसके साथ साथ ये भी हुआ कि गया में तीन लोगों की लिंचिंग किया गया है, जिसमें से एक आदमी का हत्या हो गया है, दो आदमी आज भी दर बदर की ठोकर खा रहा है।
इस बच्ची का मदद कैसे हो, इसके पिता का इलाज कैसे हो, इस पे हम लोग को सोचने की ज़रूरत है।
हम्म।
और जो लोग भी वहाँ राजनीति रोटियाँ सेक रहे हैं, हम तो कहेंगे अरे यार कभी आके ये भी देख लो, ये भी इंसान है, बांटो मत जाति धर्म के नफरत में।
हम्म। हम्म। हम्म।
आओ देखो इस बहनों के दर्द को देखो। एक बहन के पास तीन सौ अस्सी रुपया नहीं था, पढ़ाई नहीं की।
इंसानियत की बात करते हो ना तुम, बहुत बार का बिहार का मसीहा बनते हो ना, ताकर इसको मदद करो ना तब समझे।
हम्म।
तुम न्याय के लिए लड़ो ना, हम लोग भी ताकत देने के लिए तैयार है।
साथ में कंधा से कंधा मिला के हाँ।
लेकिन नहीं नहीं नहीं, लेकिन इसकी भी तो न्याय के लिए लड़ाई लड़ो ना, इसकी क्या गलती है? पुलिस और army के वर्चस्व की क्या झगड़ा है वो प्रशासन समझे, वो समझे, वो जांच का विषय है। लेकिन इस व्यक्ति का क्या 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 अथी है, कसूर था कि इसको इस तरह से कर रहे हो?
कसूर था। इस भाई के बात से आप लोग सहमत है भाई? जो है? सहमत है ना? कोई आपत्ति नहीं ना इस भाई के बात से? आप भैया सहमत है ना?
सहमत है सहमत है।
देखिए इनका भी कहना है कि indian army छूट जाए, ये बात आप कह रहे हैं ना?
बिल्कुल उसको उसकी सम्मानजनक रिहाई होनी चाहिए, लेकिन आप जब न्याय की बात कर रहे हैं तो दोनों जगह न्याय होनी चाहिए।
हाँ।
उसको उसको भी न्याय मिलनी चाहिए और इस बच्चे को भी न्याय मिलनी चाहिए।
यहाँ भी न्याय होना चाहिए।
इस बच्चे के घर में अब जो इसका पिलर कहा जाता है इन लोगों के आगे की विधि व्यवस्था के लिए, वो वो अभी हॉस्पिटल, हाँ, वही वही तो हम सुन करके एकदम मर्माहत करने वाली मर्माहत करने वाली चीज़ें है सब।
अब कैसे होगा? ये कह रही है बहन, कह रही है कि हमको अब गांव के लोग देंगे तो हम कर पाएंगे। दम्भ हो गए, सोच
अब।
सोचने वाली बात है। बाकी हमको कहना कुछ नहीं है, बस इतना ही कहना है। एक पिता ये सोचता है कि हम तीन सौ अस्सी रुपये में एक बेटी को पढ़ाएंगे तो चार बेटी को तो पहले भी पढ़ा चुके हैं, तो समझिए कि हम तीन सौ अस्सी रुपये में एक वक्त का खाना खिला लेंगे अपने बाल बच्चा को, इसलिए वो अपने बेटी को नहीं पढ़ा रहा है। और मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री ये बात कह देते हैं कि कन्या उत्थान योजना और बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, और यहाँ एक बाप अपने बेटी को इसलिए पढ़ाता नहीं है, वो कहता है कि एक वक्त दो वक्त का खाना निकल जाएगा। और वैसे लोगों के लिए यहाँ कोई पत्रकार नहीं आता है। और दूसरे किसी जो indian army है जो सक्षम है, जो चाहता तो उस आदमी को अकेले इलाज करा सकता था, जो चाहता तो उसके पास इतना सैलरी आता है कि वो चाहे तो हॉस्पिटल में, निजी अस्पताल में, पारस जैसे पटना के बड़े अस्पताल में इलाज करा सकता था, लेकिन वो नहीं कराता है। इससे साफ जाहिर होता है ये बातें कि कहीं ना कहीं वो indian army ये बातें कर रहा है कि किसी ना किसी तरह से ये मामला को रफा दफा कर दिया जाए। आज मामला तुल पकड़ रहा है। और इसमें सबसे अहम बात motihari पुलिस ने साफ तौर पे लिख दिया है कि जो पत्रकार एक तरफा रिपोर्टिंग कर रहे हैं और दिखा रहे हैं उनको भी चिन्हित किया जा रहा है। अगर वे लोग पकड़े जाते हैं तो वो लोग भी सलाखों के पीछे होंगे। तो जो लोग एक तरफा रिपोर्टिंग कर रहे हैं, तैयब मियां के पक्ष को नहीं दिखा रहे हैं, उन लोगों से आग्रह है कि कृपया एक बार motihari से चल करके, raxual कुछ ज़्यादा डिस्टेंस पे है नहीं, यहाँ भी आइए, तैयब मियां के घर की स्थिति को दिखाइए और ये पांच बेटियों के दर्द को दिखाइए कि इनके माथे से एक साया उठ गया, जो दो वक्त का खाना जुटाता था वो खत्म हो गया। ये घर दिख रहा है, इस घर के बारे में कहानी बता दी है, बाकी कुछ नहीं बताना है। आना है तो लोकेशन ये लोग आराम से आपको मिलवा देंगे, बता देंगे कि कहाँ पे है, फ़ोन नंबर भी हम दे देंगे, आप लोग आ जाइए और यहाँ रिपोर्टिंग कीजिए। यहाँ ज़रूरत है आपकी, पत्रकारिता यहाँ भी जिंदा है, पत्रकारिता आप वहाँ जिंदाबाद जिंदाबाद करके भी जिंदा कर सकते हैं। व्यूज वहाँ भी आएगा, व्यूज उससे ज़्यादा यहाँ आएगा अगर दिखाइएगा तो सच्चाई। बाकी नाम हमारा केशव यादव है, Public Station आप देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।